ख्रिस्त जयंती के बाद के रविवार को माता कलीसिया पवित्र परिवार का त्योहार मनाती है। नाजरेत नगर का वह छोटा सा परिवार जो यीशु, माता मरियम और यूसुफ से मिलकर बना था, इसे पवित्र घराना के नाम से भी जाना जाता है। इस दुनिया में कई परिवारें हैं, पर यही पवित्र परिवार क्यों पवित्र परिवार कहलाता है, इस पर चिंतन करना और पवित्र परिवार के हर सदस्यों पर गौर करते हुए अपने परिवारों को भी उनके समान बनाने के लिए संकल्प लेना हमारे लिए उचित होगा। पवित्र पवित्र परिवार के हर सदस्यों ने ईश्वर द्वारा प्रदत्त गुणों और प्रतिभाओं को पवित्र परिवार बनाने में लगाया। उनके परिवार में भी अन्य परिवारों की तरह तकलीफें, समस्याएं और कष्ट आई, पर हर परिस्थिति में ईश्वर पर भरोसा रखकर अपनी भूमिका को ईमानदारी पूर्वक निभाए और हमेशा परिवार के लिए वे समर्पित रहे। परिवार की पवित्रता को बनाए रखे, सुख दुख में एक दूसरे का साथ दिए। संत योसेफ अपनी जिम्मेदारी बखूबी निभाई। वे एक बढ़ई थे और अपने उस काम से वे खुश थे। उसी काम को करके उन्होंने परिवार की आवश्यकताओं को पूरा किया। उसकी बड़ी विशेषता थी कि वे हमेशा ईश्वर से जुड़े हुए थे और उसी से जुड़कर और प्रेरणा पाकर अपने परिवार को चलाया। अपनी इच्छा को त्याग कर स्वयं को बालक यीशु और माता मरियम की सेवा में समर्पित किया। जब परिवार का मुखिया ईश्वर से जुड़ा हुआ रहता है तो स्वतः परिवार के अन्य सदस्य उनसे जुड़ेंगे, क्योंकि यह व्यवस्था ईश्वर ने ही दुनिया के सृष्टि के प्रारंभ से बनाया है। पर अभी अधिकतर परिवार के मुखिया अर्थात पति या पिताजी ईश्वर से कटे हुए रहते हैं और अच्छे से परिवार को चलाना चाहते हैं। क्या सब चीज के मालिक जो सब कुछ दे और कर सकता है, उस ईश्वर से कट कर परिवार को अच्छी तरह से चलाया जा सकता है? सोचने वाली बात है। माता मरियम कठिन और विपरीत सामाजिक परिस्थितियों में अपने को खतरे में डालकर यीशु को इस दुनिया में लाने के लिए तैयार हो गई। वह सभी प्रकार के कष्टों को सहते हुए नम्रता पूर्वक अपने गृहस्थी के कामों को समर्पित होकर की। यीशु ने ईश्वर का पुत्र और ईश्वर के बराबर होते हुए भी एक दीन मानव बनकर अंत तक, हाँ, क्रूस मरण तक आज्ञाकारी बनकर अपना जीवन समर्पित किया। साथ ही यीशु की उपस्थिति के कारण भी यह परिवार पवित्र परिवार बना। क्या हमारे परिवार में ईश्वर की उपस्थिति या स्थान रहता है? माता मरियम और संत योसेफ आपस में जरूर शांतिपूर्ण पारिवारिक जीवन व्यतीत किए, फिर भी वे अपने जीवन में संघर्ष और मुसीबतों से अछूता नहीं रहे। यीशु का पालन पोषण करने के लिए माता मरियम और संत योसेफ को कई कठिनाइयों और मुसीबतों का सामना करना पड़ा। सुसमाचार हमें, सुसमाचार में हम उनके जोखिम भरे कारनामों को पाते हैं। जब राजा हेरोद बालक यीशु की हत्या करने के लिए खोज रहे थे, तब माता मरियम और संत योसेफ का अनजान रास-, रास्तों में यात्राओं के सभी कष्टों को झेलते हुए मिस्र देश भाग जाना पड़ा। इतना ही नहीं, जब बालक यीशु मंदिर में खो गए, उन्हें ढूंढने के लिए माता मरियम और संत योसेफ को कितने कष्ट सहने पड़े। तीन दिनों के बाद ही यीशु उन्हें मिले। इस तरह उनका जीवन परेशानियों से घिरा रहा, लेकिन इस पवित्र परिवार ने आपसी प्यार, एकता की भावना, एक दूसरे के प्रति आदर, जिम्मेदारियों और सब दुख सुख को मिलकर सहे और उनसे भी उस आनंद लिए। दुख की बात है कि आज कुछ लोग परिवार की महत्व और जरूरत को नहीं समझ पा रहे हैं। कुछ लोग अपने स्वार्थ और घमंड के कारण अपने परिवार को छोड़कर चले गए हैं और दूसरे उनकी परवाह नहीं करते हैं। कई माता-पिता अपने बच्चों की परवाह नहीं करते। कई बच्चों को अपने बुजुर्ग माता-पिता बोझ लगते हैं। बच्चों की खुशी के लिए उनके द्वारा किए गए सब कुर्बानी का कोई मोल नहीं है और उनकी सही देखभाल नहीं होता है। कई पर, कई परिवारों के बीच एक अनजाना सा माहौल बना रहता है और हर सदस्य अनजान व्यक्ति जैसा बने रहते हैं। आपस में कोई तालमेल नहीं रहता है। कुछ परिवार तो लड़ाई का मैदान सा प्रतीत होता है, जहां अपने प्रियजन को चोट पहुंचाने का भरसक प्रयास होता है। ऐसे परिवारों में सदा टीका टिप्पणी, झगड़े, ईर्ष्या, नफरत और कड़वाहट विद्यमान रहती है। बहुत सारे परिवारों में लंबे समय से पति पत्नी के बीच मनमुटाव है और वे एक दूसरे को क्षमा करने से इनकार कर देते हैं। उनमें से प्रत्येक यही जताने का प्रयास करता है कि मैं सही रास्ते पर हूं और मेरी बात सही और सार्थक है।
कुछ माता-पिता खुले स्वभाव के हैं तो वहीं कुछ कठोर विचारधारा वाले भी हैं, जो युवा वर्ग के मनोभाव को समझने में असमर्थ होते हैं। इस तरह माता-पिता और बच्चों के बीच गहरी खाई बनती जाती है। हमें इस सच्चाई को भी स्वीकार करना होगा कि हम दुर्बल, पापी, अधूरे, शक्तिहीन और सीमित मानव हैं। इस दुनिया में कोई भी व्यक्ति पूर्ण नहीं है। हम हर एक जन में कोई ना कोई कमजोरियां हैं। हम यीशु के उस स्वर्णिम नियम को याद करें, दूसरों से अपने प्रति जैसा व्यवहार चाहते हो तुम भी उनके प्रति वैसा ही किया करो। संत क्रिसोस्तम कहते हैं, परिवार एक छोटी कलीसिया है। परिवार समाज का हृदय है और मूल तत्व है। अच्छा व्यक्ति अच्छा परिवार बनाता है। बहुत सारे बुराइयों के बावजूद अभी भी कई अच्छे परिवार देखने को मिलते हैं। आज जब हम पवित्र परिवार का त्योहार मना रहे हैं तो यीशु नहीं चाहता कि हम केवल नाम मात्र के परिवार बने। इसलिए हम अपने परिवार पर गौर करें और खुद से पूछें, क्या परिवार के बिना एक अच्छा जीवन संभव है? क्या हमारा परिवार पवित्र परिवार नहीं बन सकता है? ऐसी क्या चीज है जो हमारे परिवार को सुंदर और अच्छा परिवार बनने से रोकती है? जो परिवार एक साथ प्रार्थना करता है वह एकता में रहता है। अतः हम प्रभु से प्रार्थना करें, हम पवित्र परिवार के आदर्शों से प्रेरित होकर एक अच्छा ख्रिस्त परिवार बना सकें, बन सकें। ऐसा परिवार जो प्रेम शांति का स्थान हो और प्रभु का मंदिर कहलाए, वह जो स्वर्ग का प्रतिरूप हो।